हेलो एब्रिवन वेलकम बेक टो मैं चैनल हमारी ये वीडियो यूपी बीए डायरेक्ट अड्मिशन से रिलेटेड है डायरेक्ट अड्मिशन की प्रक्रिया 24 दिसंबर से स्टार्ट हो गई है और लास्ट डे 27 दिसंबर थी लेकिन अब उसको बढ़ाकर 31 दिसंबर कर दिया हो गया है क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने एड्मिशन करा लिया होगा और बहुत से कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक एड्मिशन नहीं लिया है क्योंकि बहुत सारी सीट्स अभी खाली है तो जिन्होंने अभी तक एड्मिशन नहीं क के और कुछ स्टुडेंट्स ऐसे थे जिने गवर्मेंट कॉलेज एलॉट हो गया था वो ना पूल काउंसलिंग में पार्ट ले पाए और ना ही वो डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं तो मैं आप सभी से यह कहूंगी कि आप जादा से ज कॉलेज प्रोवाइड कर रहें क्योंकि कहीं भी गाइडलाइन्स में ऐसा नहीं लिखा गया था कि गवर्मेंट कॉलेज एलॉट होने के बाद आप पूल काउंसलिंग नहीं कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट एडमिशन नहीं ले सकते हैं अब हम यह न्यूस देख लेत जैसे की काउंसलिंग की जाती है उसी पोर्टल से काउंसलिंग पर लॉग इन किया जाएगा साढ़े साथ सो रुपे पे किये जाएंगे ऑनलाइन उसी तरह से आपका पूरा प्रोसेजर किया जाएगा इसी वज़े से जो गवर्मेंट कॉलेज इनको अलॉट हुआ था परामर्स दात्री समीती की बैटेक में लिया गया कॉलेज इस्तर पर सीधे प्रवेश की प्रिकरिया 24 दिसंबर से चल रही है राजे समनवयक संयुक्त प्रवेश परिक्षा प्रोफेसर अमीता वाजपई ने बताया कि काउंसलिंग का यह अंतिम चक्र है इस चक्र में सिर ने एंटरेंस इक्जायम नहीं दिया है साथ ही सिर्फ वे अभियर्थी शामिल होंगे जिन्वने मुख्य कांसलिंग में हिस्सा नहीं लिया यानि कि आप ना तो पूल कांसलिंग में पाट ले पाए नफ फस्ट राउंड में का पार्ट ले पाए तो आप डिरेक्ट अट म एजिली ले सकते हैं या फिर आपको दोनों ही काउंसलिंग में कोई भी कॉलेज नहीं मिला है तो आप डाइरेक्ट एड्मिशन ले सकते हैं तो जो भी एड्मिशन लेना चाहते हैं उन्हें 7500 रुपे देने पड़ेंगे कॉलेज लखनव विश्विद्याले की वेबसाइट से अभ्योंति के ब्यचरे को सत्यापित करेंगे यानि कि उसी से आपका वेरिफिकेशन किया जाएगा आपके भी सतर पर जमा किया जाएगा तो जो आपकी fees होगी, वो college level पर ली जाएगी, आपको by hand provide करनी, आप installment में भी दे सकते हैं, वहाँ पर बात करके, और आपको वहाँ से fee receipt provide की जाएगी, तो ये थी हमारी news, वैसे आप सभी जानते होगे कि date बढ़ा दी गई है, लेकिन कौन-कौन direct admission ले सकता है, इसके भी क्यां पर ले ले मैं वहाँ सकता है, जाएगी जाएगी, जाएगी जाएगी, जाएगी करे दोथ, जाएगी।